Hello everyone, good morning. So first of all आपको कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ। This is all about pre market. मैं अभी जो भी आपको चीज़ें बता रहा हूँ वो प्री मार्केट की बता रहा हूँ। एक बार जब मार्केट ओपन हो जाएगा या फिर मार्केट जब सेटल हो जाएगा तो ये सारी चीज़ें, अगर market gap up gap down हो जाता है या फिर साइडवेज हो जाता है तो उसके अंदर कुछ चीज़ें चेंजेस हो सकती है, क्योंकि मार्केट का सिचुएशन डिपेंड करता है कि मार्केट के ओपनिंग के ऊपर। सो अभी के लिए प्लान तो यही है, मैं उस हिसाब से आपको बताने की कोशिश करूँ। सो let's see, देखने की कोशिश करते हैं। अगर फिलहाल के लिए मार्केट अगर फ्लैट ओपन हो जाता है तो it will be great opportunity to me to sell the market again, मतलब कंटिन्यूशन में मार्केट जाने के लिए मैं सेल करने के लिए रेडी हूँ। लेकिन अगर एक बार मेरा अगर एसएल हिट हो जाता है गलती से भी मार्केट में, तो it will be also great opportunity for me, क्योंकि ये चीज़ समझ में आएगी कि मार्केट सेलिंग के साथ में दिखा तो रहा है लेकिन वॉलेटिलिटी क्रिएट कर रहा है और वो नीचे जाने के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम में जा रहा है। और ऐसा ज़्यादातर आपको banknifty के अंदर देखने के लिए मिल सकता है आज के दिन पर, और निफ्टी के अंदर थोड़ा ज़्यादा फ्लो देखने के लिए मिल सकता है। इट इज़ हाई पॉसिबिलिटीज, क्योंकि निफ्टी को करेक्ट होना अभी भी बाकी है। मैं ये 4-5% वाला मैं मार्केट को करेक्ट नहीं बोल सकता, क्योंकि निफ्टी के अंदर अगर आप प्रॉपर तरीके से देखते हो, अगर मैं टॉप से आपको निफ्टी के अंदर जस्ट दिखा दूं कि अभी का करेक्शन अगर निफ्टी के अंदर की बातें करते हैं, सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ज़्यादा नहीं हुआ है, ऑलमोस्ट 6% के आसपास आसपास का करेक्शन हुआ है, सिक्स टू सेवन परसेंट के आसपास का करेक्शन हुआ है, जो कि ऑलमोस्ट 10-12% के आसपास का करेक्शन मुझे एक्सेप्टेड है और वो होना चाहिए। अगर उतना करेक्शन हो जाता है तो it will be great opportunity for me, क्योंकि ऑलरेडी हम ऑल्सो 6-7% के आसपास का तो करेक्शन कर चुके हैं। अब उसके बाद अगर मुझे करेक्ट होना है तो ऑलमोस्ट मुझे 24,000 के आसपास भी एक बार आना पड़ेगा और उसके लिए और भी 500 पॉइंट्स मुझे पेंडिंग में दिख रहे हैं। अगर एक बार 24,000 का टारगेट मिल जाता है तो निफ्टी के अंदर जो चीज़ें मुझे दिख रही है वो ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं 22,000 तक का भी बड़ा टारगेट मेरे पास दिख रहा है, लेकिन वो बहुत बड़ा टारगेट हो जाएगा अभी के लिए, फिलहाल के लिए प्लान करने के लिए, क्योंकि उसके अंदर 2000 पॉइंट अभी भी बचे हुए हैं। जब 2000 पॉइंट अभी भी बचे हुए तो उतना बड़ा टारगेट अभी फिलहाल के लिए हम नहीं ले सकते। हम छोटे-छोटे टारगेट्स बना के चलेंगे, उतना टारगेट पहले अचीव हो जाता है, फिर उसके बाद मार्केट कैसे रिएक्शन देता है देखेंगे और फिर उसके बाद और एक्सटेंड करेंगे। इस तरीके से चलते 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 रहेंगे ताकि हमें बीच बीच में एक पॉजेस मिलते रहे, ताकि हम और क्वान्टिटी को ऐड करते रहें। सो, अभी फिलहाल के लिए मेरा टारगेट जो रहने वाला है निफ्टी के अंदर वो 24,000 का टारगेट मुझे पर्सनली दिख रहा है कि उतना टारगेट निफ्टी के अंदर इजी तरीके से मिल सकता है। So what, what can I do in that? Sorry guys, थोड़ी सी तबीयत सर्दी मेरी जा नहीं रही है उसकी वजह से, so sorry for that. So अभी फिलहाल के लिए हम प्लान कैसे क्रिएट कर सकते हैं? देखो अभी फिलहाल के लिए जो प्लान है हमारा वो कहीं ना कहीं एक फ्लो के अंदर जाने का प्लान है कि जो कि 24,000 को हम इजीली अचीव कर सकते हैं। अगर मुझे 400-500 पॉइंट अगर निफ्टी के अंदर मिल जाते तो बहुत बढ़िया प्रॉफिट वहां पर बनाने का मौका मिलेगा। लेकिन banknifty के अंदर दिक्कत क्या आ रही है कि banknifty थोड़ा सा स्लो एंड रुक के जा रहा है। सो इसकी वजह से banknifty का कंफर्मेशन मैं मल्टीपल टाइम लेने की कोशिश करूंगा। अगर banknifty 51,200, 51,100 ये सारे लेवल को तोड़ के नीचे निकल जाता है, उसके बाद banknifty थोड़ा बहुत नीचे तो जा सकता है, लेकिन banknifty कभी ऊपर घूमेगा या फिर आपको banknifty के अंदर 60-70 रुपीज का है तो एसएल लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा ज्यादा एसएल देना पड़ेगा नॉर्मल के हिसाब से, क्योंकि मार्केट का फ्लो वो मिल नहीं पा रहा है जिस तरीके से मैं आपको banknifty के अंदर देख पा रहा हूँ। निफ्टी थोड़ा सा ज्यादा ईजी है, तो एक बार, अ, मार्केट ओपनिंग के बाद उसको थोड़ा सा हम डिटेल्स में देखेंगे और फिर इसके उसके बाद नेक्स्ट प्लान क्रिएट करेंगे। Take care guys.